पटना हाई कोर्ट ने जातिगत जनगणना पर रोक जरूर लगाई है, लेकिन सरकार को पटना हाई कोर्ट रोक नहीं सकती है। यह भी एक सच्चाई है। रोक नहीं सकती है का मतलब कि हमेशा के लिए नहीं रोक सकती है। अब आप इस बात को समझिए, हमने इसके बारे में पढ़ा कि अब अगर सरकार चाहे कि ना हमको जातिगत जनगणना कराना ही है तो सरकार क्या करवा सकती है, क्या उसके पास इतना पावर है? तो हमने इसके बारे में पढ़ा कि हाँ, सरकार बेशक करवा सकती है, सरकार के पास इतनी पावर है। और वो पावर कैसे, तो सरकार इसे कानून का रूप दे दे। अब आगे इसके बारे में हम एक एक करके बताएंगे कि पटना हाई कोर्ट ने भी पूछा था सरकार से कि आपने कोई कानून बनाया है क्या? पटना हाई कोर्ट में सरकार के वकील ने कहा कि नहीं, कानून नहीं बना है। लेकिन अब सरकार के पास क्या रास्ता है? और तेजस्वी यादव खुद कह रहे हैं कि अब आगे हम देखेंगे, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ बैठकर मीटिंग करेंगे, बातचीत करेंगे, पता लगाएंगे कि आखिरकार इसमें मामला क्या है। इसी पर आगे हम बातचीत करेंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले अगर पटना हाई कोर्ट की बात की जाए तो पटना हाई कोर्ट ने जाति आधारित जनगणना को तत्काल प्रभाव से रोक दिया है। अब जाति आधारित जनगणना कराने के लिए सरकार क्या करेगी, इसके बारे में जो जेडीयू है, जो आरजेडी है, वो कह रहे हैं कि हम अध्ययन करेंगे कि पटना हाई कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा है, सरकार से कहा चूक हो गई और इसके बाद से अगला कदम क्या होगा, इस पर फैसला लेंगे। अब सबसे पहली बात कि Bihar सरकार हाई कोर्ट में जाकर दलील देगी, हाई कोर्ट में जाकर यह भी बताएगी कि दूसरे राज्य में जाति आधारित जनगणना हुआ है और राज्य सरकार चाहे तो यहां की भी करा सकती है, क्योंकि दूसरे राज्य में तो हुआ है। अब पटना हाई कोर्ट दलील माने कि ना माने ये अदालत के ऊपर निर्भर करेगा। लेकिन अगर तेजस्वी और नीतीश कुमार चाहते हैं कि नहीं, किसी भी कीमत पर इस जाति आधारित जनगणना को हम कराएंगे, तो इसके लिए हमने पढ़ा कि इसको अगर कानून का रूप दे दिया गया होता तो फिर शायद यह लफड़ा खड़ा नहीं होता, लेकिन कानून का रूप इसको नहीं दिया गया। केवल विधानसभा और विधान परिषद में हाथ उठाकर सदस्यों ने कहा कि हाँ, हम इसका समर्थन करते हैं, और एक प्रकार से सर्वसम्मति से जो सरकार के वकील हैं उन्होंने कहा कि यह जनगणना हो रही है, लेकिन पटना हाई कोर्ट ने मानने से इनकार कर दिया और पटना हाई कोर्ट ने रोक लगा दी।
तो अब कुल मिलाकर सरकार के पास रास्ता तो है कि वो जाति आधारित जनगणना करवा सकती है, लेकिन रास्ता थोड़ा पेचीदा है। तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि नीतीश कुमार के साथ हमारी मीटिंग होगी, बैठकर हम बातचीत करेंगे कि आखिरकार अब हम क्या करें, इसके बाद से फैसला होगा। आरजेडी के नेता कह रहे हैं, तमाम नेता, कि जहां भी गलत होगा हम उसका अध्ययन करेंगे, हम उसके बारे में पता लगाएंगे और उसके बाद से उसको सुधार करते हुए देखेंगे कि अगला कदम क्या हो सकता है और उसी आधार पर अगला कदम उठाया जाएगा। लेकिन फिलहाल पटना हाई कोर्ट ने रोक लगाई है तो रोक लग चुकी है। अब अगली सुनवाई तीन जुलाई को है, दो महीने के बाद, तो सबकी नजर उस पर टिकी है कि अब सीधे जुलाई महीने में क्या होता है। लेकिन जातीय आधारित जनगणना को लेकर फिलहाल जो माहौल है वो गर्मा गया है। बीजेपी उल्टा सरकार को कह रही है, नीतीश कुमार को कह रही है कि नीतीश कुमार चाहते नहीं कि जातीय आधारित जनगणना हो, ये सिर्फ एक मुद्दा चाहते हैं, क्योंकि इनकी गलती की वजह से पटना हाईकोर्ट ने जातीय आधारित जनगणना रोका है। अगर इन्होंने सही फैसला लिया होता सही वक्त पर जातीय आधारित जनगणना को लेकर, जो सरकार कर सकती थी, सरकार ने सही तरीके से उसको किया होता तो पटना हाई कोर्ट बिल्कुल इस पर रोक नहीं लगा पाता। लेकिन नीतीश कुमार की गलती से पटना हाई कोर्ट ने रोक लगाया, यह कहते हैं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी। अब आगे देखिए कि क्या कुछ होता है। लेकिन यह भी सच है कि सरकार के पास जाति आधारित जनगणना कराने के रास्ते बचे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि सब कुछ बंद हो चुका है। बाकी अब आगे देखिए कि और क्या कुछ होता है। आगे जो भी नई जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।